नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपको स्वागत करता हूं proguide CS चैनल में। तो आज से हम लोग चालू करने वाले हैं Microsoft office Word. तो हम लोग ऑफिस वर्ड क्यों पढ़ते हैं और कहाँ यूज करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग वो देख लेते हैं ताकि हमारे जो ऑफिस वर्ड है हम लोग समझ जाएं कि क्यों यूज करते हैं और कहाँ यूज करते हैं। तो जब हम आगे पढ़ेंगे तो हमें थोड़ा मोटिवेशन रहेगा, या कहें तो हम लोग और अच्छे से पढ़ाई करेंगे क्योंकि ये कहाँ कहाँ यूज होने वाला है ये हमें पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं कि जो MS Word है वो हम लोग क्यों यूज करते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं कि जो MS Word है उसको हम लोग कहाँ यूज करने वाले हैं। तो ये दो चीज़ें आज हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि जो MS Word है वो हम लोग क्यों यूज़ करते हैं। तो क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि ये क्या होता है, डिजिटल और फिजिकल दोनों तरीके से उपलब्ध होता है हमारे पास। डिजिटल में भी होता है और फिजिकल में मतलब क्या होता है कि हम उसको कंप्यूटर में भी स्टोर कर सकते हैं और उसको हम लोग प्रिंट निकाल के और कहीं भी हम लोग निकाल के यूज कर सकते हैं। तो जो फिजिकल हो गया, जो हमारा प्रिंट आउट था हम लोग उसको भी निकाल सकते हैं। डिजिटल मतलब हमारे पास जो कंप्यूटर में स्टोर है उस टाइप में। तो अगर हम लोग कागज़ में लिखते हैं तो क्या होता है, वो एक जगह उपलब्ध होता है या यूज करते हैं हम लोग, और उसको अगर हम लोग स्कैन करके रखना चाहें तो डिजिटल में भी हो जाएगा, पर उसको हम लोग चेंज नहीं कर पाएंगे और बहुत सारी जो प्रॉब्लम है वो आएगी। तो इसीलिए हम लोग यूज करते हैं MS Word. उसी के अंदर हम लोगों ने पूरा टाइप कर रहे हैं और उसी के अंदर हम लोगों ने पूरा लिखा। तो उससे क्या होता है कि हमारा जो कंप्यूटर उसमें भी स्टोर हो जाता है, सेव हो जाता है और हम लोग बाहर भी यूज कर लेते हैं। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, ये यूज करते हैं MS Word. फिर आता है यहाँ पे डॉक्यूमेंट की क्वालिटी। तो क्वालिटी का मतलब ये है कि आप जब कुछ बनाते हैं, फाइल बनाते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए एक पेज है, ठीक है। तो इस पेज में आपने क्या करा कि बहुत सारा लिखा और लिखते लिखते क्या हो गया, यहाँ पे आते ही और यहाँ पे एक गड़बड़ी हो गई, गलत हो गया। तो जब ये गलत हो गया तो आप क्या करेंगे, आप उसको डिलीट करके वापस यूज कर लेंगे, मतलब बना उसको डिलीट कर देंगे और आप सही कर लेंगे उसको। पर अगर आप कॉपी में या कहीं कागज़ में लिख रहे हैं तो उसमें क्या होगा कि उसको आप मिटाएंगे तो मिटाए पहले तो जो पेन से लिखा है वो मिटेगा नहीं, और अगर आप ज़बरदस्ती मिटाएंगे, आप वाइटनर लगाएंगे तो क्या होगा कि जो हमारा जो पेज है उसकी जो क्वालिटी वो बिगड़ जाएगी, उसमें कोई मतलब देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो जो हमारा देखने में भी जो क्वालिटी है वो बिगड़ेगी और जो हमारा पेज है उसकी भी क्वालिटी बिगड़ेगी। तो ये सब यहाँ पे हमें प्रॉब्लम जो है फेस नहीं करनी पड़ेगी अगर हम लोग MS Word यूज़ करते हैं तो, ठीक है। फिर आता है यहाँ पे हमारा जो है तो पिक्चर्स। तो पिक्चर्स कैसे होती है, अगर आप कहने का मतलब है कि नॉर्मल अगर कोई फाइल बनाते हैं तो आप या तो पिक्चर कटिंग करके लगाएंगे, तो पिक्चर कटिंग करके लगाएंगे वो अलग दिखेगा, हमें डिज़ाइन अच्छी नहीं लगेगी, साफ़ सुथरा नहीं दिखेगा। तो जो हम लोग अगर MS Word यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है कि हम लोग कहीं भी, जैसे यहाँ पे एक पिक्चर की ज़रूरत है, हमने बहुत सारी लाइनें लिखी, अब यहाँ पे हमें एक पिक्चर लगाना है तो हम लोग पिक्चर लगा देंगे, इधर साइड हम लोग और बाकी डॉक्यूमेंट में जो है तो हम लोग टाइप कर देंगे, लिख देंगे, ठीक है। तो बिल्कुल क्वालिटी वाइज रहेगा, क्वालिटी भी बराबर रहेगी और हम लोग जो है तो पिक्चर हम लोग कहीं से भी लगा सकते हैं। जैसे ये मैंने यहाँ पे एक ये MS Word की जो है पिक्चर लगा के रखा है, तो ये क्या है नॉर्मल लगा लिए, पर अगर मैं इसको कागज़ और ऐसी चीज़ों में यूज करता तो मैं अच्छे से यूज नहीं कर पाता, इसको पिक्चर को एग्जैक्ट क्वालिटी में मैं नहीं लगा सकता था। तो ये एक बेनिफिट मिलता है पिक्चर्स का। फिर आता है अपडेटिंग और डिलीटिंग। तो अपडेटिंग और डिलीटिंग से क्या होगा कि जो हम लोग, मैंने अभी बताया कि आप क्या करते हैं, कुछ भी लिखते हैं, जैसे अभी मैंने बताया था कि यहाँ पे जो पेज है उसके अंदर आप बहुत सारा लिखते हैं, लिखते लिखते अगर गलत हो गई तो आप आराम से मिटा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पर अगर आप मिटा नहीं सकते हैं, उसमें अगर हमारा कागज़ है, डॉक्यूमेंट कहीं हमने पेन से लिखा है तो वो मिटा नहीं सकते। तो यही होता है अपडेटिंग, आप डिलीट करके कुछ नया उसमें डाल सकते हैं और डिलीटिंग मतलब है आप उसको हटा भी सकते हैं, जितना आपने लिख दिया उसमें एक दो पॉइंट अगर गलत हो गए तो आप उसको डिलीट करके हटा सकते हैं। तो ये आप कर सकते हैं। अपडेट का मतलब यही है कि बाई चांस आपने यहाँ पे एक पिक्चर चिपकाई, ये जगह छोड़ा था आपने पिक्चर के लिए, एक नॉर्मल पेज है ये, तो नॉर्मल पेज में हमने क्या करा, इसमें एक पिक्चर लगाना था इसलिए हमने ये जगह छोड़ी थी। बाई चांस आगे हम लोग ने लिखा और पेज नंबर एक पे हमने जगह छोड़ी थी और जो हमारा पिक्चर यूज हो रहा है वो तीसरे नंबर पेज पे हो रही है, तो हमारा जो यहाँ पे जगह है वो बेकार हो जाएगी, क्योंकि हम लोगों ने क्या करा था, जगह यहाँ पे छोड़ा था पिक्चर लगाने के लिए और पिक्चर लग कौन से में रही है, तीसरे नंबर पेज पे। पर अगर हम लोग क्या करते हैं, ms word यूज़ करते हैं तो क्या होगा कि हम लोग आराम से उसको अपडेट कर सकते हैं। इस जगह को यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो टेक्स्ट लिखा है उसको इधर शिफ्ट कर देंगे और जो हमारा पिक्चर का जो जगह है वो हम लोग वहाँ पे ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आराम से हम लोग कर सकते हैं। तो ये एक बेनिफिट होता है, इस वजह से हम लोग ms word यूज़ करते हैं। फिर आता है अगला डॉक्यूमेंटेशन। तो डॉक्यूमेंटेशन कैसे होता है, जैसे यहाँ पे कुछ यहाँ पे पिक्चर दी हुई है, आप देख रहे हैं कुछ फ्लो चार्ट बना हुआ है यहाँ पे। तो ऐसा आप फ्लो चार्ट बनाने के लिए आप डॉक्यूमेंटेशन या कहें तो आप बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे अमेजन प्रोजेक्ट जो है उसके बारे में यहाँ पे एक चार्ट बना हुआ है। तो ऐसा अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, अगर कागज़ में बनाएंगे तो क्लियर नहीं दिखेगा। अब देखिए यहाँ पे बहुत छोटे छोटे वर्ड लिखे हुए हैं, अब आप पेन से लिखेंगे तो इतने छोटे वर्ड नहीं लिख पाएंगे। और डॉक्यूमेंटेशन का मतलब ये है जैसे यहाँ पे आप लाइन खींच के और बहुत अच्छे से आप क्या कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। आप कोई यूजर मैनुअल लेते हैं, यूजर मैनुअल बोले तो जो कंपनी होती है उनका एक हमें मोबाइल खरीदते हैं, मोबाइल में एक मिलती गाइड मिलती है कि हम लोग इसको पढ़ के और मोबाइल को ऑन करना, सेटिंग करना, फ्लैश लाइट जलाना, बेसिक बेसिक जो सिम लगाना, ये सब हम लोग देख लेते हैं। तो वो अगर नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि हम लोग अगर ms word यूज़ नहीं करेंगे, हाथ से लिख के देंगे तो वो क्या होगा, बहुत बेकार तरीके से दिखेगा। और जो टेक्स्ट होते होंगे आप यूजर मैनुअल देखेंगे बहुत बारीक बारीक होते हैं। तो उससे क्या होता है, अगर हम लोग ms word यूज़ करते हैं तो उसका बेनिफिट हमें इसमें मिलता है कि हम डॉक्यूमेंटेशन अच्छे से कर सकते हैं, क्वालिटी वाइज उसको बना सकते हैं। आपने कोई प्रोजेक्ट बनाया, प्रोजेक्ट का फाइल बनाना है, उसको डॉक्यूमेंटेशन ही बोलते हैं, जो फाइल आप तैयार करते हैं, जो भी वर्किंग आप लिखते हैं तो वो क्या होता है, एक डॉक्यूमेंटेशन होता है फाइल का, आप जो बोल रहे हैं वो आप लिख के दे रहे हैं, तो वो आप आराम से कर सकते हैं अगर आप ms word यूज़ करते हैं तो। तो ये एक बेनिफिट मिलता है, तो इस वजह से हम लोग ms word यूज़ करते हैं। फिर आगे आता है यहाँ पे फाइल रिकवरी। फाइल रिकवरी सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोग जब भी कोई फाइल बनाते हैं, एग्जाम्पल के लिए हमने कागज़ वाली फाइल बनाई, उसको हमने क्या करा, किसी दोस्त को दे दिया, फ्रेंड को दे दिया हमने। अब वो फ्रेंड को दे दिया तो वो तो लेके चला गया, वो दो दिन बाद आने वाला है कॉलेज या स्कूल। अब हमने क्या करना है वहाँ से, अब वही किताब जो हमने या फाइल बनाई थी वो फाइल हमें पढ़ना है, कुछ ज़रूरत पड़ रही है देखने के लिए, तो हम लोग क्या करेंगे, उससे मांगेंगे, फ़ोन लगाएंगे और बहुत प्रॉब्लम आएगी। पर हम लोग क्या करते हैं, एक उसका डुप्लीकेट रखते हैं अपनी फाइल का। जैसे हमने एक तो प्रिंट आउट निकाला था जो, वो तो दे दिया उसको, तो वो अपना देख रहा है, पढ़ रहा है। हम लोगों ने क्या करा, उसका एक डुप्लीकेट फाइल जो थी हमारे कंप्यूटर में सेव थी, तो हम लोगों ने उसको ओपन करा और पढ़ लिया, जैसा हमें देखना था सब हमने देख लिया। और फाइल तो एक रिकवरी का एक और वो होता है, जैसे आपकी जो फाइल थी जो एक्चुअल आपने प्रिंट निकाल के दिया था, तो क्या हुआ था वो जल गया या किसी को दे दिया तो वो कुछ प्रॉब्लम आ गई उसको। आप जैसे मैंने दोस्त का एग्जाम्पल लिया, आपने दोस्त को दिया और वो कहीं ख़राब कर दिया, तो आपके पास क्या होती है एक पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड में आप क्या करते हैं उसको डुप्लीकेट बना के एक रखे रहते हैं। जब भी आपको ज़रूरत होती है तो आप क्या करते हैं उसको ओपन करके और आप दोबारा प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। पर अगर आपने एक ही कॉपी में लिखा, फेयर कॉपी बनाते हैं थे अगर स्कूल में बचपन में, तो उसमें देखे होंगे आपकी एक कॉपी होती थी, उसको फेयर कॉपी आप बना के उसमें पूरा लिखते थे, जब पढ़ना होता था आप उसी फेयर कॉपी खोल के और लिखते थे। पर जब से अगर आपको कभी वहाँ पे ज़रूरत पड़ती थी, अगर आपने किसी फ्रेंड को दे दिया कि उसका कोर्स कंप्लीट नहीं है वो कोर्स पूरा करेगा, तो वो क्या होता था कि आपको कहने का मतलब है कि आप पढ़ नहीं पाते थे, ठीक है। तो अगर आपके पास ये रिकवरी वाली फाइल होती उसका डुप्लीकेट होता एक आपके कंप्यूटर या मोबाइल में, तो आप आराम से उसको खोल के पढ़ सकते थे। ये हो गया। फिर आता है यहाँ पे स्टोरेज। स्टोरेज का दो स्टोरेज होती है, एक तो अपना जो स्टोरेज का मतलब है जो हम लोग इंटरनल एक्सटर्नल स्टोरेज यूज़ करते हैं उसके लिए होता है। तो स्टोरेज का मतलब ये है कि जैसे यहाँ पे मैं एक अलमारी बना रहा हूँ, ये थोड़ा सा आप समझ जाइएगा, ये एक अलमारी है। इस अलमारी में क्या होती है, पाँच से दस फाइलें रखी हुई हैं। मान लीजिए यहाँ पे सौ फाइलें रखी हैं, जो कंपनी होती है उनमें सौ से दो सौ फाइलें होती हैं यहाँ पे। तो 200 फाइल रखी हुई है, इस तरीके से लगभग 20 अलमारी हैं, 20 फाइल, ये 20 अलमारी के अंदर में लगभग 200-300 फाइलें रखी हुई हैं। तो जगह कितनी लगेगी, लगभग एक रूम लगेगा, क्योंकि यहाँ पे हमें 20 अलमारी रखना है। 20 अलमारी के लिए लगभग एक रूम लग जाएगा। अब एक रूम में आप रखना चाहते हैं या फिर आप क्या करें, एक, एक, एक थोड़ा सा कंप्यूटर के लिए जगह देंगे, थोड़ा सा एक डेस्क बना देंगे, बस वहाँ पे एक कंप्यूटर रख देंगे, तो क्या होगा आपकी जो जगह है, स्पेस है, बहुत ज़्यादा बच जाएगी। तो एक तो ये हो गया। और दूसरा क्या होता है, स्टोरेज का मतलब ये है कि आप कोई भी फाइल बनाएंगे तो उसको डुप्लीकेट या स्कैन करके आप रखेंगे, तो डुप्लीकेट या स्कैन करके रखेंगे, पहले आपने हाथ से लिखा उसको स्कैन करके आपने सेव करके रखा, तो क्या होगा, स्कैन करने में वो ज़्यादा स्टोरेज लेगी। अभी हमने जो फाइल बनाए हैं उसमें लगभग दो एम बी, मतलब एक एम बी से भी कम में रहती है, पर जो हम लोग लिखते हैं और स्कैन करके उसको सेव करते हैं वो बारह से पंद्रह एम बी तक आराम से जाती है। तो ये एक बेनिफिट होता है कि आपको स्टोरेज के लेके कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि आप अलमारी फुल हो चुकी हैं, आप अब ये नई फाइल जो बन रही है उसको कहाँ रखेंगे, पुरानी फाइलों को कहाँ से लेके आएंगे, कभी ज़रूरत पड़ रही है तो उसको अगर हमने फेंक दिया, कुछ वो कर दिया, तो क्या होगा, हमें वापस मिलेगी नहीं। तो जो स्टोरेज की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है अगर हम लोग एम एस वर्ड यूज़ करते हैं। हम लोगों ने पूरी फाइल उसमें बनाई और सेव करके रखे हुए हैं, जब भी ज़रूरत होगी तो हम लोग उसको ओपन करके और देख सकते हैं। तो ये एक बेनिफिट होता है, इस वजह से हम लोग एम एस वर्ड यूज़ करते हैं। समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। आगे आता है where we are using M S Word. Where का मतलब है कि हम लोग ये एम एस वर्ड है वो कहाँ यूज करते हैं। अभी हम लोगों ने देखा कि जो वाई मतलब क्या था कि हम लोग क्यों यूज करते हैं, मतलब वो कहाँ, मतलब जो एम एस वर्ड है हम लोग क्यों यूज करते हैं। वेयर मतलब ये है कि हम लोग कहाँ यूज करते हैं, ठीक है। तो कहाँ का मतलब हम लोग यूज करते हैं इंडस्ट्री में। इंडस्ट्री में कैसे यूज होता है, जैसे मैंने बताया कंपनी में फाइलें होती हैं बहुत सारा, आपको जैसे यहाँ पे ये एल जी का जो है यूजर गाइड है यहाँ पे, तो यूजर गाइड आप देखते होंगे, आपको जो मोबाइल खरीदते हैं कोई आ, या फिर कोई भी आप सामान खरीदते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदते हैं, उनमें हर जगह एक यूजर गाइड मिलती है। तो यूजर गाइड बनाने का काम जो होता है वहाँ पे क्या होता है, एम एस वर्ड यूज होता है, कंपनी उसमें टाइप करती है पूरा जितना भी काम होता है और उसको प्रिंट निकाल के और उसका जो एक बुक बना के या उसको फाइल बना के हमें पहुँचा देती है। तो इस तरीके से क्या होता है, एम एस वर्ड कंपनी या इंडस्ट्री में यूज होता है और भी कई जगह यूज होता है। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, फिर आगे आता है यहाँ पे होम। तो होम में कैसे यूज होता है, कोई स्टूडेंट होता है वो अपना टेबल बनाता है, टाइम टेबल बनाता है और उसके बाद और भी चीज़ें होती हैं। आप कम ये जो कॉलेज की फाइलें होती हैं, जब कॉलेज पहुंचेंगे तो वहाँ पे जो फाइलें होंगी, अगर आप साइंस फील्ड से हैं तो आपको जो कॉलेज है वो काम देगा कि आप कंप्यूटर में टाइप करके फाइल प्रिंट आउट निकाल के हमारे यहाँ पे लेके आएँ। तो इस तरीके से आप होम में भी यूज़ करेंगे। और होम में और यहाँ पे अभी एजुकेशन नहीं लिखा है, आप एजुकेशन यहाँ पे जैसे होम एंड एजुकेशन लिखना था मुझे, मैंने एजुकेशन नहीं लिखा। तो इस तरीके से क्या होता है घर में और कॉलेज में ऐसे यूज होता है। कोई भी फाइल होती है, आप कोई रसीदी होती है, यहाँ पे देखिए जैसे इंडस्ट्री में कैसे यूज होता है, आपका जो बिलिंग का होता है, बिल होते हैं, बिल बुक होती है, बिल बुक भी बनाई जाती है। कोई भी डाटा होता है उसको कहने का मतलब आप बिल बनाना है वो करना है, तो बहुत सारा जो बिल बुक है वो कहाँ से बनता है, एम एस वर्ड से बनता है। और होम में तो मैंने बताया कि आप घर में कुछ पढ़ाई करना है, मतलब वो करना है, आपको फाइल बनाना है, कुछ टाइम टेबल बनाना है, कुछ करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से एम एस वर्ड यूज करके बनाया जाता है। फिर आता है बैंकिंग में। बैंकिंग में कैसे यूज होता है, बैंकिंग में जैसे आप देखे होंगे लेटर हेड भेजते हैं भेजते हैं। लेटर हेड होता है जैसे आपके जो अकाउंट में कुछ उधारी बाकी है या फिर कुछ और है, तो आपको एक लेटर भेजा जाता है या फिर आपको एक नोटिस दी जाती है। तो नोटिस कैसे दी जाती है, आपको एक लिफाफा होता है, उसके अंदर उसको पूरा लिफाफे में लिख के, मतलब जो पेज होता है पेज के अंदर आपको पूरा लिख के भेज दिया जाता है कि सर आपने जो अकाउंट खोला है उसमें इतना बचा हुआ है, आपको यहाँ पे आना है बैंक में और ये सारी जो डिस्कशन है करना है। तो सारा चीज़ें बैंक के द्वारा आपको क्या किया जाता है, भेजा जाता है। तो जो लेटर होता है या बाकी चीज़ें होती हैं बैंकों की, तो वो ऐसे एम एस वर्ड में बनाया जाता है। समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे होता है बिजनेस। तो बिजनेस में कैसे यूज होता है, जैसे मैंने बताया बिल बुक हो गई, बिल बुक बनाने में हो गया। फिर और भी चीज़ें होती है, कस्टमर की डिटेल रखते हैं हम लोग बेसिक, और चार्ट बनाते हैं। आप देखोगे कि एक प्रिंट आउट निकालते हैं, प्रिंट आउट के अंदर उसमें एक बॉक्स बॉक्स बहुत सारे बने होते हैं और उसमें पहला first name, last name, serial number ये लिखा होता है और उसको हम लोग प्रिंट आउट निकाल के और उसके अंदर एंट्री करते हैं। तो ऐसा प्रिंट आउट निकालने के लिए हम लोग यूज करते हैं एम एस वर्ड को। जैसे क्या होता है, आप इंडस्ट्री में ही देख लीजिए, कोई कंपनी होती है उसके पहला जो एंट्री होती है वहाँ पे क्या होता है, एक उनको जो एक वो दिया जाता है, कहने का मतलब है रजिस्टर दिया जाता है। रजिस्टर के अंदर क्या होता है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और गाड़ी का नंबर और टाइम, ये ऐसे लिखा रहता है। पर जो हमारी इंडस्ट्री होती है, इंडस्ट्री और जो हमारा ऑफिस होता है या बिजनेस होता है, उसमें हमें क्या करते हैं, हम लोग टाइप करते हैं कंप्यूटर में और वो अपने से नहीं लिखते हैं, वहाँ पे रजिस्टर में लाइन खींचने की ज़रूरत नहीं है। एक बार हम लोगों ने क्या करा, उसका टेम्पलेट बनाया और ऐसा कर करके हम लोगों ने सौ दो सौ पेज निकाल दिए। सौ दो सौ पेज हो गया। अब उसके अंदर रोज़ रोज़ वो जो गार्ड है वो एंट्री कर करके हमें देता रहता है। तो इस तरीके से क्या होता है, जो बिजनेस होते हैं या फिर इंडस्ट्री में यूज होता है जब भी कोई आता जाता है उसकी एंट्री करने में।
फिर आता है यहाँ पे गवर्नमेंट। गवर्नमेंट में आप सोच रहे होंगे किस तरीके से MS Word यूज होता होगा। तो गवर्नमेंट कैसे होता है, आप स्टाम्प पेपर होता है, आपने देखा होगा स्टाम्प पेपर जो सौ का नोट वाला होता है। तो ये सब क्या होते हैं, पेजेस होते हैं, इनमें क्या होती है, ये टाइपिंग होती है, लिखा जाता है। तो वो कहाँ से लिखा जाता है, MS word से टाइपिंग की जाती है और उसको क्या करते हैं हम लोग, इसका प्रिंट आउट निकलवा के और वो करते हैं। तो बहुत सारे जो गवर्नमेंट के काम है, लेटर हो गए और कुछ नोटिस हो गई, तो ये सब नोटिस और सारी चीज़ें कहाँ ये गवर्नमेंट फील्ड में होती है, इस तरीके से यहाँ पे यूज किया जाता है। तो समझ में आया होगा कि MS word हम लोग कहाँ यूज करते हैं और क्यों यूज करते हैं। तो आगे जो हमारा वीडियो लेक्चर आएगा उसमें हम लोग जो MS word है उसको पढ़ेंगे। और हम लोग वीडियो लेक्चर बना रहे हैं जो है तो ऑफिस 2016, अगर ऑफिस 2016 आप सीख लेते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, उससे बाकी सारे जो वर्जन है वो आप सीख सकते हैं और जो लेटेस्ट वाले हैं। और ऑफिस 2007 बना रहा हूँ तो 2007 से क्या होगा कि आप जो पुराने वर्जन हैं उनको सबको अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। और जो दोनों वीडियो लेक्चर हैं उनके लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो आप आराम से उसको प्लेलिस्ट जो है खोल के स्टेप बाय स्टेप पूरा जितना भी MS word है आप सीख सकते हैं। ठीक है, तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करें। धन्यवाद।